हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब? RAM JI KI PATHSHALA में आपका बहुत बहुत स्वागत है। उम्मीद करता हूं आप सब अच्छे होंगे और आपकी तैयारी बहुत ही बढ़िया ढंग से चल रही होगी। दोस्तों 26 और 27 जून को आपका एग्जाम है। मोटा मोटा आज से दिन लगाए तो लगभग 50 दिन का समय आपके पास शेष है और इन 50 दिन में आप इस एग्जाम को आराम से क्वालिफाई कर सकते हैं यदि आप ढंग से चलें, क्योंकि इसमें तीन ही मेन सब्जेक्ट हैं जिसमें GS है, रीजनिंग है, हिंदी है और तीनों में तीन में से दो सब्जेक्ट तो आपके टिप्स पे ही होंगे। GS पे आपको विशेष मेहनत करने की आवश्यकता है, हिंदी भी क्योंकि सबके सब टॉपिक इसमें आते हैं तो उन पे आपको कमांड करने की जरूरत है। क्योंकि RAM JI KI PATHSHALA आपके लिए लगा हुआ है, एक क्लास आपके लिए क्लासेस शुरू कर दी हैं, दो क्लासेस यूट्यूब पर आपको मिलेंगी सुबह 9 बजे, है ना, सुबह 9 बजे आपके लिए लाइव क्लासेस चल, चा, चालू होगी। पहली क्लास कल GS की 9 बजे लाइव होगी सुबह के समय, तो आपको जुड़ना है। बहुत शानदार क्वेश्चन, वो क्वेश्चन रखूंगा जो पेपर में आपको डायरेक्टली देखने को मिलेंगे, पूरे कॉन्सेप्ट के साथ आपको चीजें समझ में आएंगी। गंभीरता से आपको पढ़ना है, गंभीरता से आपको समझना है और उस चीज का आनंद लेना है। साथ में हिंदी क्लास पहली हो चुकी है, आप उस हिंदी क्लास को लीजिए, उसमें निश्चित आपको क्वेश्चन मिलेंगे, निश्चित आपका लाभ होगा। ये आपने पहले भी देखा होगा, नहीं देखा है तो अब आप देख लीजिए, थोड़े दिन में आपको पता लग जाएगा। अभी वीडियो का, आ, व, व, वन दरोगा का एग्जाम हुआ था, जो पीडीएफ RAM JI KI PATHSHALA की तरफ से अपलोड की गई थी, बच्चों को दी गई थी, उस पीडीएफ में से बच्चों को 65 से 70, आ, नंबर क्वेश्चन डायरेक्टली मिले हैं। उनका प्रूफ भी मैंने चैनल पर डाल रखा है, आप जाकर के प्रीवियस वीडियोस में 4-5 दिन पहले की वीडियो में जाकर के देख सकते हैं, आपको पता लग जाएगा कितने डेडिके-, डेडिकेशन के साथ RAM JI KI PATHSHALA काम करता है। अब से पहले UPSI भी हो, उसमें भी ऐसे ही हुआ था, बच्चों को डेफिनेटली वहां से क्वेश्चन मिले थे। तो ऐसे में आप लोगों के क्वेश्चन जब, आ, हम सब लोग, आ, काम कर रहे हैं तो आप लोगों के कमेंट आ रहे हैं, कुछ 2-3 कमेंट हैं जो बहुत ज्यादा रिपीट हो रहे हैं और वो मुझे लगता है आपकी जेन्युइन प्रॉब्लम भी है। तो इस वीडियो में, एक छोटी सी वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं कि कुछ बच्चे पेपर नहीं दे पाएंगे, वो कौन से बच्चे होंगे जो पेपर, अ, नहीं दे पाएंगे, अ, या आप कह सकते हैं कि उनका प्रोसेस आगे नहीं बढ़ पाएगा। दूसरी बात है, यहाँ पर आपको देखनी है कि ट्रिपल सी के बारे में बहुत, अ, प्रश्न पूछा जा रहा है कि ट्रिपल सी कब तक का मान्य हो सकता है। मैंने पहले ही बताया, एक बार फिर मैं आपको बता देता हूं। और साथ में, आ, कुछ लोग पूछ रहे हैं क्या दोबारा एग्जाम हो रहा है तो क्या दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा क्या? तो पहली बात तो आप एक चीज सुन लीजिए, एग्जाम देने के बारे में कि टोटल कितने लोग एग्जाम देंगे, कौन लोग पेपर नहीं दे पाएंगे। लोगों को लग रहा है, आ, ये, आ, कि जिन बच्चों ने, अ, बस पेपर में पहली बार बैठे थे वही पेपर दे पाएंगे, बाकी जिन्होंने छोड़ दिया था वो पेपर नहीं दे पाएंगे, तो ऐसा कुछ नहीं है। आप सबको पता होना चाहिए कि लगभग 14 लाख बच्चों ने इस परीक्षा के लिए अप्लाई किया था और लगभग 9 लाख बच्चे क्या हुए थे, 9 लाख बच्चों ने, अ, एग्जाम में अपीयर-, अपीयरेंस अपना दर्शाया था, वो उपस्थित हुए थे।
तो अभी बहुत सारे लोगों को लग रहा है कि ये जो ऊपर के बच्चे हैं चौदह लाख हैं, सबको मौका नहीं मिलेगा, केवल नौ लाख को मिलेगा, बट ये बात गलत है। आप सबको एक बात पता होनी चाहिए, जब भी परीक्षा में धांधली या स्कैम या कुछ भी फर्जीवाड़े की बात जब होती है, तो जब री एग्जाम होता है तो जितने भी लोग अप्लाई किए होते हैं सभी को मौका मिलता है। वहां पे ये चीज नहीं देखी जाती कि कौन उपस्थित था कौन उपस्थित नहीं था। तो ये तो बात ही खत्म हो गई कि कौन बच्चे पेपर देंगे और कौन नहीं देंगे। जितने भी लोगों ने अपना क्या किया था, जितने भी लोगों ने अप्लाई किया था, वो सब लोग एग्जाम इसमें देंगे। बट एक बात इसमें ये है, आप एग्जाम तो दे लेंगे पर फाइनल कौन सेलेक्ट होंगे उनके बारे में आपको ट्रिपल सी की मान्यता से संबंधित बिंदु पर विचार करना बहुत ज्यादा जरूरी है। ट्रिपल सी के बारे में एक बात स्पष्ट कही गई थी कि जो भी आपके फॉर्म भरने की अंतिम तिथि थी, मान लेते हैं अभी मुझे महीना थोड़ा स्मरण में नहीं है कौन सा महीना है, मैंने उसको देखा भी नहीं है, ठीक है, महीना क्या था, मानो कि आपका जून का महीना था, मान लिया मान लिया जून के महीने में आपके फॉर्म निकले थे और आपकी 30 जून आखिरी तारीख थी, तो वहां पर ट्रिपल सी की मान्यता के बारे में स्पष्ट रूप से इस उल्लेख है कि 30 जून से पहले पहले का ट्रिपल सी का सर्टिफिकेट आपके पास होना चाहिए, अन्यथा आप योग्य नहीं होंगे। कोई कहने लगे कि मैंने 2019 में कर ली थी, कोई कहने लगे 20 में, 21 में, 22 में, या मैंने अभी की है, तो ये कोई भी मान्य नहीं होगा। मान्य केवल वो होंगे जो फॉर्म की लास्ट डेट से पहले आपने कर ली है, बात खत्म, that's all. ज्यादा टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। अगर आपकी ट्रिपल सी उस फॉर्म भरने की डेट के बाद की है तो उसमें कोई मतलब नहीं बैठता है, बाकी आप पे चीजें डिपेंड करती हैं। और कुछ लोग पूछ रहे हैं क्या दोबारा फॉर्म भरना पड़ेगा, तो भाई दोबारा फॉर्म भरने का कोई सीन नहीं है, जो फॉर्म आपने पहले भरा था उसी पे आपकी कॉल आ जाएगी, आपको कोई भी दिक्कत उसमें नहीं होने वाली है। बस आप लोग अपनी तैयारी पे ज्यादा ज्यादा ध्यान दीजिए। और एक बात है, ये दो क्लासेस तो आपकी चलेंगी ही बहुत अच्छे लेवल पे। यदि आप हिंदी, हिंदी साहित्य या जीएस, मैंने तीनों को तोड़ दिया है, पूरा पूरा कोर्स आपको लेना पड़ता है, पूरा पूरा कोर्स आपको नहीं लेना पड़ेगा। आप यदि हिंदी व्याकरण पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी व्याकरण RAM JI KI PATHSHALA के ऐप पर जाकर ले सकते हैं। इनकी जो डेमो क्लासेस हैं वो कल और परसों यूट्यूब पे चलेंगी, हिंदी साहित्य की भी, हिंदी की भी और जीएस की भी। तो आप डेमो देख करके भी इनका विश्लेषण कर सकते हैं, आकलन कर सकते हैं, आपको कोई दिक्कत इसमें नहीं होने वाली है। और बहुत शानदार तरीके से मैंने आपको पहले ही बताया, आप प्रूफ देख सकते हैं पीडीएफ में से पैंसठ से सत्तर क्वेश्चन डायरेक्ट रखे हैं, सत्तर परसेंट तक डेटा डायरेक्ट सामने रखा था और ऐसा डेटा था जिसको बड़े-बड़े कोचिंग संस्थान भी जिस सिलेबस को हाथ लगाने से डर रहे थे, ऐसा सिलेबस RAM JI KI PATHSHALA द्वारा पढ़ाया गया है। और आप जानते हैं कि RAM JI KI PATHSHALA हिंदी और जीएस में तो अपने आप में बहुत अच्छा प्रयास करता है और बहुत अच्छी मेहनत के साथ आपके लिए काम करता है। तो हिंदी, हिंदी साहित्य, जीएस, आप कोई भी कोर्सेज वहां पर जाकर देख सकते हैं, ले सकते हैं, आपको निश्चित रूप से लाभ होगा, इसमें कोई भी दो राय नहीं है। अच्छा, एक बात और भी है, लोग बोल रहे हैं कि जब फॉर्म दोबारा भरना नहीं पड़ेगा तो आ, हमारा जो नंबर इत्यादि है वो तो चार चार पाँच साल हो गए, चार साढ़े चार साल हो गए, कैसे पता लगेगा, तो उसकी टेंशन आप मत लीजिए। UP triple S C की साइट पर आपके आपके पिताजी का नाम, डेट ऑफ बर्थ डाल के UP triple S C के माध्यम से आप वहां से डेटा निकाल सकते हैं। आपका सब डेटा UP triple S C दे देगा, आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। आपका रजिस्ट्रेशन नंबर, रोल नंबर वगैरह सब आपको मिल जाएगा, इसमें टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। बाकी जी जान लगा करके पढ़िए। RAM JI KI PATHSHALA ने धुआंधार तरीके से आपके लिए क्लास शुरू कर दी है। कल सुबह नौ बजे मिलेंगे, फिर छह बजे मिलेंगे। हिंदी की एक क्लास हो चुकी है और बाकी डेमो क्लासेस के लिए आप तैयार रहिए। रणनीति वगैरह तमाम चीजें सब मैं आपको बताऊंगा। चैनल को सब्सक्राइब करना नहीं भूलना है और लाइक शेयर करना नहीं भूलना है। इसी अच्छी बात के साथ आप देख रहे थे RAM JI KI PATHSHALA। मैं हूं राम भारद्वाज। जय हिंद, जय भारत।